हाय व्यूअर, मैं वीरेंद्र कुमार आप सभी का VKC Learning Point पे स्वागत करते हैं। आज हम पढ़ रहे हैं सिविल फर्स्ट ईयर का, या कह सकते हैं सभी ब्रांच की कॉमन सब्जेक्ट engineering drawing, जो फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ाया जाता है, और उसमें आज हम पढ़ेंगे orthographic projection. इसके बारे में थोड़ा सा जानेंगे और पढ़ेंगे projection of point, बिन्दुओं का प्रक्षेप। लेकिन यह जानने से पहले थोड़ा सा ऑर्थोग्राफिकल और प्रोजे-, प्रोजेक्शन के बारे में देख लेते हैं। Engineering drawing विशेष रूप से ठोस ज्यामिति ठोसों के लिए बनाया गया। किसी ठोस का प्रक्षेप खींचना हो, ज्यामितीय प्रक्षेप खींचना हो, उपयोग की जाने वाली ग्राफिक भाषा है। यह एक हमारा भाषा है जो ठोसों को प्रदर्शित करता है। इंजीनियरों और तकनीशियनों द्वारा डिजाइन, विकास, निर्माण और उत्पादनों को बनाने के लिए मशीनों, इमारतों, स्ट्रक्चर आदि बनाने के लिए नीले प्रिंट के रूप में आवश्यक विचारों और इंफॉर्मेशन को रिकॉर्ड किया जाता है। यानी इसके लिए सबसे पहले ब्लू प्रिंट बनाया जाता है और फिर उस ब्लू प्रिंट, प्रिंट के आधार पे ही हम आगे का कार्य करते हैं। अब हम देख लेते हैं कि प्रोजेक्शन क्या होता है। अगर बात किया जाए प्रोजेक्शन की, तो यह वस्तु को किस प्रकार से देखा जाए और क्या उसमें दिखाई देता है, वह हमारा प्रोजेक्शन होता है। एक वस्तु को देखा जाता है जब प्रकाश किरणों को दृश्य किरणों से बुलाया जाता है। ऑब्जेक्ट पर्यवेक्षक की आंख पर प्रहार करे। रेटिना में बनने वाली छवि का आकार ऑब्जेक्ट से ऑब्जर्वर की दूरी पर निर्भर करता है। यदि एक काल्पनिक पारदर्शी सतह को इस तरह से पेश किया जाता है कि वस्तु पर्यवेक्षक के बीच में हो और समतल स्क्रीन पर छवि प्राप्त हो, चित्र पाँच में दिखाया गया है, तो इस वस्तु का प्रक्षेप दृष्टिकोण कहा जाता है या प्रोजेक्शन कहा जाता है, प्रक्षेप कहा जाता है। यहाँ पारदर्शी सतह को पूरा करने के लिए ऑब्जेक्ट के सीध पर विभिन्न बिंदुओं से सीधी रेखाएं या कह सकते हैं किरणें खींची जाती हैं। हम देख लेते हैं चित्र पाँच क्या है हमारा। तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो हमको चित्र दिखाया गया है, ये है हमारा। यहाँ पे कोई व्यक्ति खड़ा होकर के, यहाँ एक प्लेट रखी गई है इस प्रकार से बना हुआ, और इस प्लेट को वह देख रहा है।
जब इस प्लेट को देखते हैं, यहाँ पे खड़ा किया गया है, अगर देखेंगे तो इस प्रकार से प्लेट हमारा, अब इसकी मोटाई कुछ भी हो, जब यहाँ से देखा जाएगा, ये हमारा ऑब्जर्वर होगा, यह ऑब्जेक्ट है और यह हमारा प्लेन है जहाँ पे हमको प्रोजेक्शन देखना है। तो यह दूरी पे इसलिए निर्भर करता है क्योंकि अगर इसको जितने पास से देखा जाएगा प्लेन पे इसकी माप उतना ही कम और ज़्यादा होगा। जैसे हम यहाँ से अगर देखते हैं तो ये वस्तु हमको बड़ा यहाँ पे दिखेगा। अगर कहा जाए कि कोई टार्च यहाँ से जलाया जाता है तो इसकी छाया इस वाले फलक पे जितने लंबाई पे पड़ेगा वह इसका प्रोजेक्शन कहलाएगा, या कह सकते हैं पर्सपेक्टिव प्रोजेक्शन कहलाएगा, क्योंकि यहाँ आकार जो यहाँ ऑब्जेक्ट रखा गया है इस ऑब्जेक्ट को लंबवत नहीं देखा जाएगा। जब लंबवत देखेंगे तो ऑर्थोग्राफिकल प्रोजेक्शन होगा, और जब हम इसको लंबवत ना देख करके तिरछा देखा जाएगा या कुछ कोण पे देखेंगे तो यह हमारा होगा पिक्टोरियल प्रोजेक्शन। अगर बात किया जाए ऑर्थोग्राफिकल प्रोजेक्शन के बारे में तो यह हमारा दो प्रकार का होता है, एक पिक्टोरियल प्रोजेक्शन, दूसरा ऑर्थोग्राफिकल प्रोजेक्शन। हम पहले पिक्टोरियल प्रोजेक्शन के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि क्या होता है। तो जो हमारा पिक्टोरियल प्रोजेक्शन होता है यहाँ पे दिखाया गया है, जिन प्रक्षेपों में किसी दृश्य में वस्तु का वर्णन पूरी तरह से समझा जाता है उन्हें हम चित्रात्मक प्रक्षेपण या पिक्टोरियल प्रोजेक्शन कहते हैं। इन्हें सामान्य आकार की तत्काल छाप और वस्तु की विवरण का देना लाभ है, लेकिन इससे सही आकार और माप में यह दिखाई नहीं देता है। जैसे यहाँ चित्र में दिखाया गया है, ये हमको जहाँ पे यह हमारा एक प्रोजेक्शन है लेकिन पर्सपेक्टिव प्रोजेक्शन है। यहाँ से जब ऑब्जेक्ट को देखा जा रहा है, जो हमारा यहाँ पे ऑब्जेक्ट दिखाया गया है, तो यह ऑब्जेक्ट तो यहाँ पे दिखाया जा सकता है, इसकी लंबाई चौड़ाई को भी दिखाया जा सकता है, लेकिन जितना आकार यहाँ पे है, जिस माप में है, उतने ही माप में यहाँ पे हमको प्लेन पे नहीं मिलेगा, इसका माप कुछ अधिक हो जाएगा। इसी को अगर हम और दूर से देखते हैं तो यह आकार हमको और यहाँ पे छोटा दिखाई देगा। अब देख लेते हैं कि ऑर्थोग्राफिकल प्रोजेक्शन क्या होता है। तो जो हमारा ऑर्थोग्राफिकल प्रोजेक्शन होता है, अर्थो का अर्थ होता है समकोण और अर्थोग्राफिकल का अर्थ होता है समकोण रेखा चित्र खींचना, यानी समकोण होने पर किसी का चित्र देखना। जब प्रोजेक्टर उस सतह के लंबवत होता है जिस पर प्रक्षेपण प्राप्त करना होता है तो इसे ऑर्थोग्राफिकल प्रक्षेपण के रूप में जाना जाता है। अगर यहाँ से इस प्रकार से देखा जाए कि इसकी लंबाई यहाँ पे परिवर्तित ना हो, अगर कहा जाए कि कोई ऐसे प्लेन हमको यहाँ पे दिखाया गया है, इस प्लेन पे हमें यहाँ पे कोई वस्तु यहाँ पे इस प्रकार से ऐसे रख दिया जाए और यहाँ इसको देखा जाए ऊपर से या टार्च जलाया जाए, अगर इसी प्लेट पे होगे तो उतने ही माप का यहाँ पे छाया पड़ेगा, तो वह हमारा ऑर्थोग्राफिकल projection होगा। अब हम देख लेते हैं कि फ्रंट व्यू हम किस प्रकार से प्राप्त करते हैं। सम्मुख दृश्य देखने की विधि या method of obtaining front view. Front view किस प्रकार से प्राप्त किया जाएगा? अगर कहा जाए कि कोई ऐसे क्यूब यहाँ पे बना हो, अगर इस क्यूब के फ्लक की बात किया जाए तो जो इसके फ्लक होंगे, ये हमारे एक टॉप का फ्लक होगा, इसके नीचे ये वाला बॉटम का फ्लक होगा और ये वाला फ्लक जो है यह फ्रंट का होगा, तो यह हमारा राइट साइड फ्लक हो जाएगा, यह हमारा लेफ्ट साइड का हो जाएगा और यह हमारा बैक फ्रंट हो जाएगा। तो ये हमारे एक दो तीन चार पाँच छः, छः हुए, छः व्यू हमको देखने को मिलेगा। लेकिन इसमें से हम सिर्फ फ्रंट को देखेंगे यहाँ पे, तो हमको फ्रंट में सिर्फ इतना ही भाग दिखेगा जो यहाँ सामने होगा। अनंत दूरी से वस्तु को देखने वाले एक पर्यवेक्षक की कल्पना करें। किरणें एक दूसरे के समांतर होती हैं और वस्तु की ओर दोनों सतहों के सामने सतह पर लंबवत होती हैं। जब ऑब्जर्वर ऑब्जेक्ट से एक निश्चित दूरी पर होता है तो किरणें के प्रक्षेपण के मामले में आंख पर परिवर्तित हो जाती हैं। जब पर्यवेक्षक सामने की सतह एफ या ब्लॉक पे देखता है तो उसका सही आकार देखा जाता है। जब किरणें या प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाया जाता है तो ऑब्जेक्ट के पीछे स्थित वर्टिकल प्लेन या ऊर्ध्वाधर सतह बीपी से मिलती है। सही क्रम में प्लेन से मिलने वाली प्रोजेक्टर से जुड़कर फ्रंट व्यू चित्र पाँच दशमलव दो के अनुसार बनता है, जो यहाँ पे चित्र हमको दिखाया गया है।
अगर यहाँ पे देखेंगे तो ये जो यहाँ पे दिखाया गया है, हमको एक प्लेट दिखाया गया है, क्यूब के आकार का है, लेकिन क्यूब ना हो करके, क्योंकि लंबाई चौड़ाई सेम नहीं रखी गई इसलिए यह क्यूब नहीं हुआ। तो यहाँ पे जो चित्र हमको दिखाया गया है, इस चित्र को इसके सामने से देखा जाए, यहाँ से देखा जाए तो यह किस प्रकार से दिखेगा। तो इसकी हाइट जो है यह दिखेगा और इसकी यहाँ से यहाँ तक की लंबाई जो है वह दिखेगा, यानी हाइट और लंबाई पूरा पूरा दिखेगा। और क्योंकि हम जो यहाँ पे प्रोजेक्शन ले रहे हैं यह ऑर्थोग्राफिकल है, तो यह हम 90 डिग्री पे लेंगे, यानी जितने माप का यहाँ पे है इतनी ही छाया फ्रंट पे हमको यहाँ ब्लैक में ये यहाँ से दिखाई जा रही है जो इसके अंदर दिखाया गया है यह हमारा। लेकिन जो ये बड़ा वाला एक आयत दिखाया गया है ये हमारा प्लेन है और उसी प्लेन पे बना हुआ हमारा फ्रंट व्यू हो, और यहाँ पे यह हमको ऑब्जेक्ट दिखाया गया है, यानी जो हमारा फ्रंट बनेगा यह बनेगा बीपी पे, जो हमारा ऊर्ध्वाधर प्लेट होगी। अभी प्लेट के बारे में भी विचार किया जाएगा कि ऊर्ध्वाधर प्लेट कौन सी होती है, क्षैतिज प्लेटें कहाँ पे होती हैं, इन सब की भी बात करेंगे। तो यहाँ पे जो बना वह हमारा फ्रंट बना, जिसको सम्मुख दृश्य कहा जाता है या एलिवेशन, और वह हमारा ऊर्ध्वाधर प्लेट पे बन रहा है। अब हम देखेंगे कि प्लान को किस प्रकार से प्राप्त करते हैं। तो यहाँ प्लान के लिए दिखाया गया है, ये हमारा है प्लान बनाने की विधि, method of obtaining top view. अगर टॉप व्यू हमको प्राप्त करना है तो शीर्ष से हमको देखना पड़ता है, यानी ऊपर से देखा जाए उसके बाद सतह पे किस प्रकार से दिखेगा वह हमारा टॉप व्यू कहलाता है। जो प्लान हम बनाते हैं या टॉप व्यू बनता है उसमें हमको लंबाई दिखती है और चौड़ाई दिखती है। इसकी जो ऊंचाई होती है यह हमको नहीं दिखती है, ऊंचाई ना के बराबर हो जाती है। जैसे यहाँ पे प्लेट दिखाया गया है, अगर इसी को ऊपर से देखा जाएगा तो सिर्फ हमें यहाँ पे एक आयत या वर्ग के रूप में यहाँ नीचे सतह पे दिख रहा है। अगर इस सतह पे बात किया जाए जो एचपी है, तो यहाँ पे हमको सिर्फ इसकी यहाँ से यहाँ तक लंबाई और यहाँ से यहाँ तक चौड़ाई दिख रही है। जबकि जब हम फ्रंट व्यू बना रहे थे तो फ्रंट व्यू में हमको दिख रहा था ऊंचाई और ऊंचाई के साथ साथ लंबाई या फिर चौड़ाई, दो ही माप वहाँ पे दिख रहा था। तो यहाँ पे भी हमको दो ही माप मिलेगा, लेकिन यहाँ पे जो टॉप हमारा बनेगा यह टॉप हमारा बीपी पे ना बन करके एचपी पे बनेगा, यानी यहाँ नीचे की तरफ बनेगा। अगर आप सभी देखेंगे तो जो यहाँ पे ऑब्जेक्ट दिखाया गया है इस ऑब्जेक्ट का टॉप व्यू यहाँ नीचे इस सतह पे दिखाया गया है। यह भी हमारा सेम माप का होगा। सेम माप का क्यों होगा? क्योंकि यह समकोण पे खींचा जा रहा है। और जो यहाँ पे अगर देखेंगे तो जहाँ दोनों प्लेटें आपस में मिल रही हैं, यहाँ पे एक्स वाई दिखाया गया है। यह हमारा संदर्भ तल होता है, जो इसी चित्र को यहाँ पे एक साथ करके दिखाया गया है कि जब यहाँ से देखा गया तो फ्रंट बना और फ्रंट हमको बीपी पे इस प्रकार से यहाँ पे बना, जैसे कि यहाँ पे दिखाया गया है। तो यह बीपी में फ्रंट दिखा दिया गया, यहाँ ऊपर बीपी लिखा है, नीचे एचपी लिखा गया है। और जो यहाँ पे बना उससे बड़े साइज का बना, वह हमारा प्लान हो गया और यह एचपी में दिखाया गया। और इन दोनों के बीच में यहाँ पे हमारा संदर्भ तल हो गया। अगर इसी की बात किया जाए, जो एक्स वाई है, इस वाले प्लेट को ऐसे सीधा सीधा नीचे लाते हैं तो जो ये चित्र बना है यह चित्र भी इसी के नीचे ऐसे बनेगा, यानी एक्स और वाई पे ये इसी प्रकार से हमको दिखाई देगा। तो इस प्रकार से हम ऑब्टेन करते हैं टॉप व्यू। कुछ मुख्य बातों पे भी ध्यान दे लेते हैं थोड़ा सा। पहले में कहा जा रहा है कि प्रत्येक प्रक्षेपण वस्तु की सतह को दर्शाता है जो प्रक्षेपण प्रक्षेपक के पास है और सतह से बहुत दूर है, यानी सतह पे ना रख करके कुछ दूरी पे भी रखा जाए तो जो ऑब्जेक्ट होगा उस ऑब्जेक्ट के एक सतह को दिखाता है। ऑर्थोग्राफिकल प्रोजेक्शन औद्योगिक दुनिया का एक मानक ड्राइंग के रूप में विकसित हुआ है। एक्स वाई रेखा बीपी और एचपी प्रतिच्छेदन रेखा के संदर्भ रेखा कहा जाता है और इसे एक्स वाई स्मॉल में लिखा जाता है। यानी जो यहाँ पे हमारा है एक्स वाई, यह हमारा संदर्भ रेखा है जिसको प्रतिच्छेदन रेखा के नाम से भी जाना जाता है। प्रयुक्त बीपी और एचपी के प्रक्षेपण संदर्भ सतहों या प्लेन के प्रमुख प्लेनों के रूप में कहा जाता है। ये हमेशा से पारदर्शी हैं और एक दूसरे से समकोण पे हैं। बीपी पर प्रक्षेपण को फ्रंट व्यू से जाना जाता है और एचपी को शीर्ष दृश्य के रूप में जाना जाता है। यानी जो हमारा एचपी पे बनेगा, कोई भी चित्र बनता है तो वह हमारा प्लान कहलाएगा। अगर वह हमारा बीपी पे बनता है, बीपी पे, तो वह हमारा फ्रंट कहलाएगा, या इसी को एलिवेशन भी कहा जाता है, सम्मुख दृश्य या टॉप दृश्य प्लान, ये हमको बनता है। हम थोड़ा सा ये भी देख लेते हैं कि एचपी और बीपी होता क्या है।
तो इसके लिए हमको जानकारी होना चाहिए चतुर्थांश का, जो मैथ में पढ़ चुके हैं। इस प्रकार से ऐसे बना होता था जिस पे हमारा एक्स एक्स लिखा जाता था, वाई और वाई डैश इस प्रकार से लिखे जाते थे। इसमें सब प्लस प्लस होता था, इसमें माइनस प्लस होता था, इसमें इसमें भी माइनस प्लस होता था, इसमें माइनस माइनस होता था, इसमें माइनस और प्लस होता था। इस प्रकार से मैथ में कोऑर्डिनेट पढ़ चुके हैं। लेकिन कोऑर्डिनेट यहाँ पे एक रेखा के रूप में पढ़े हैं और इसमें जब हम engineering drawing पढ़ेंगे तो यहाँ रेखा ना मान करके इसको एक प्लेन के रूप में मानेंगे। अगर यहाँ पे देखेंगे तो हमको यहाँ पे एक दिखाया गया है प्लेन, जिसका यह हमारा मूल बिंदु होगा। और अगर देखेंगे तो ये जो दो रेखाएं दिखाई गई एक दूसरे को समकोण पे काट रही हैं, यही हमारा चतुर्थांश बना, जिसमें से ये हमारा पहला चतुर्थांश होता है, ये दूसरा होता है, ये तीसरा होता है और यहाँ पे चौथा होता था। सेम वैसे ही यहाँ पे भी है। अब यहाँ पे एक प्लेट के रूप में है, तो इसमें जो ऊर्ध्वाधर प्लेटें हैं, जैसे ये वाली प्लेट ये ऊपर जा रही है तो हम बीपी इसको कहेंगे ऊर्ध्वाधर प्लेट। नीचे वाली है यह भी नीचे जाए या ऊपर जाए बीपी होगा। सामने की तरफ जाए या बैक साइड में जाए तो यह हमारा एचपी होगा, या इस प्रकार से बना होगा। अब अगर बात किया जाए समझने की कि इस प्रकार से कोऑर्डिनेट दिखाया गया और यहाँ एक्स वाई ना लिख करके हम बीपी लिख देते हैं और इस वाले पे लिख देते हैं एचपी, चाहे इधर हो चाहे इधर हो। ये पूरी रेखा जो ऊर्ध्वाधर जा रही बीपी हो गई, ऊर्ध्वाधर यानी ऊर्ध्वाधर सतह, और जो एचपी है ये हमारा क्षैतिज प्लेन है या क्षैतिज सतह होगा। अब अगर कहा जाए कि कोई बिंदु यहाँ पे है, ये मान लेते हैं, अगर इसकी स्थिति पूछा जाए तो आप कह सकते हैं कि यह एचपी से ऊपर है, ऊपर है और बीपी के सामने है। यानी कोई बिंदु यदि ऊपर और सामने है तो वह हमारा फर्स्ट कोऑर्डिनेट में होगा। इसी प्रकार से अगर एचपी के ऊपर हो लेकिन बीपी के पीछे हो तो यह जो कोऑर्डिनेट हमारा होगा यह सेकंड होगा। अगर कोई बिंदु इसमें स्थित होगा तो वह कहा जाएगा कि बीपी के पीछे है और एचपी के ऊपर है। लेकिन अगर कोई बिंदु यहाँ स्थित होगा तो कहा जाएगा कि एचपी के नीचे है और बीपी के पीछे है। अगर इसमें होगा तो कहा जाएगा कि एचपी के नीचे है और बीपी के सामने है।
सामने स्थित है। जैसे अगर कोई बिंदु बी यहाँ पे हम लेते हैं तो यह अगर बिंदु है तो यहाँ से कुछ दूरी पे है लेकिन बीपी के सामने ही है, और यहाँ से कुछ दूरी पे है जो हमारा एचपी प्लेट है इस एचपी से कुछ नीचे होगा। तो इस प्रकार से यदि कहा जाए कि कोई बिंदु एचपी के सामने, एचपी के ऊपर बीपी के सामने है तो यहाँ पे होगा, बीपी के पीछे हो और एचपी के ऊपर हो तो इसमें होगा, अगर एचपी से नीचे हो और बीपी के पीछे हो तो तीसरे में होगा, अगर बीपी के सामने हो और एचपी के नीचे हो तो हमारा चौथा कोऑर्डिनेट होगा। अब कोऑर्डिनेट को दिखाएंगे कैसे? अगर दिखाने की बात किया जाए तो जब पहला कोऑर्डिनेट होगा तो इस पे एक्स वाई दिखाएंगे रेखा, और यहाँ पे बीपी ऊपर था यहाँ पे और एचपी यहाँ पे, तो बीपी बटे एचपी लिखते हैं फर्स्ट कोऑर्डिनेट के लिए। अगर सेकंड कोऑर्डिनेट में कोई ड्राइंग बनाना है तो एक्स वाई इस प्रकार से दिखाएंगे और यहाँ लिखेंगे दोनों ऊपर, बीपी भी ऊपर होगा और एचपी भी हमारा ऊपर होगा। तीसरा अगर कोऑर्डिनेट हमारा होगा तो एक्स वाई दिखाएंगे और यहाँ पे पहले का उल्टा हो जाएगा, एचपी बटे बीपी हो जाएगा। अगर यही हमारा चौथा कोऑर्डिनेट हो तो एक्स वाई दिखाएंगे रेखा और यहाँ पे एचपी और बीपी दोनों एक्स वाई के एक्स वाई रेखा के नीचे दिखाया जाएगा। तो इस प्रकार से हम यहाँ पे करते हैं। अगर और बात किया जाए तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो ऐसे ही एक सतह दिखाई गई है, ये बीपी था, ये हमारा नीचे वाला एचपी है, और ये फलक जो हमारे साइड के होंगे यह भी हमारा बीपी पे ही बनेगा। प्लान मात्र हमारा एचपी में बनता है और बाकी सब बीपी में दिखाए जाते हैं। अगर यहाँ पे कहा जाए कि यह है, यहाँ से इस सब्जेक्ट को देखा जाए यहाँ से, तो जो सामने होगा वो फ्रंट होगा, जो यहाँ बीपी पे बना हुआ दिख रहा है, तो यहाँ एक्स वाई रेखा ऐसे खींची गई और ऊपर लिख दिया गया बीपी और नीचे लिख दिया गया एचपी। ये हमारा तीसरा कोऑर्डिनेट का सिंबल है। तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो फ्रंट यहाँ पे दिखाया गया, साइड वहाँ पे ही दिखाया गया बीपी में ही, और जो प्लान दिखाया गया वह हमारा एचपी में दिखाया गया। यानी जब हम ऊपर से देखेंगे तब जो दिखाई देगा वह एचपी में हमेशा बनाएंगे, और बाकी साइड से देखा जाए या सामने से देखा जाए तो जो चीज़ हमको दिखाई देगा वह हम बनाएंगे बीपी में। चलिए बिंदु का कुछ क्वेश्चन देख लिया जा रहा है।
लेकिन उससे पहले बिंदु के बारे में थोड़ा सा जान लिया जा रहा है। बिंदुओं का प्रक्षेप किस प्रकार से खींचा जाएगा, projection of point. तो जो बिंदु हमारे होते हैं, सबसे पहला काम है कि इसकी स्थिति को पता करना कि यह बिंदु किस कोऑर्डिनेट में होगा। ठोस की संख्या है, प्लेन होता है, इस प्लेन में कई पंक्तियां होती हैं जो चार बताए गए, और एक लाइन में एक पॉइंट होता है, यानी कई पॉइंटों से मिलकर के एक लाइन हमारा बनता है, जिससे यह स्पष्ट होता है कि एक प्लेन से एक ठोस उत्पन्न हो सकता है। चार चतुर्थांश में से किसी में भी जगह ले सकता है। एक बिंदु के पद इस प्रकार हैं, यानी कोई बिंदु हो और वह कोऑर्डिनेट में कहाँ कहाँ पे स्थित हो सकता है। जैसे पहला अगर चतुर्थांश हो जो बताया गया यहाँ पे, अगर कहा जाए एचपी से ऊपर है तो ऊपर यहाँ पे होगा और ऊपर यहाँ पे भी होगा। लेकिन आगे कहा जा रहा है कि सामने है, तो सामने इसके बीपी अगर प्लेट ये है और एचपी हमारा ये है, तो सामने बीपी के है तो यहाँ लिखेंगे कि सामने है। और सामने के लिए पहले पहले अभी बताया गया कि यह फर्स्ट कोऑर्डिनेट होता है, यह सेकंड होता है, यहाँ नीचे वाला हमारा थर्ड होता है और ये हमारा फोर्थ कोऑर्डिनेट होता है। दूसरे कोऑर्डिनेट में बताया जा रहा है कि एचपी से ऊपर है, यानी ऊपर यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी हो सकता है, लेकिन पीछे है कहाँ, बीपी के, बीपी के पीछे है। अगर बीपी के पीछे है तो यह हमारा यहाँ हो गया, यानी नीचे कह रहा, ऊपर कह रहा था और पीछे तो दूसरे कोऑर्डिनेट में। तीसरे कोऑर्डिनेट कब होगा, जब कोई बिंदु हो वह एचपी से नीचे हो, यानी नीचे होने की स्थिति दो बनेगी, यहाँ पे नीचे हो सकता है या फिर यहाँ पे नीचे हो सकता है, दो स्थिति बनेगी। पीछे है यानी पीछे होगा तो इसमें आएगा, यानी तीसरा कोऑर्डिनेट हो जाएगा। चौथे कोऑर्डिनेट में एचपी से नीचे और बीपी के सामने हो। जो अभी आपको बताया गया वही चीज़ यहाँ पे भी दोहराया जा रहा है। तो इस प्रकार से कोऑर्डिनेट को पता कर सकते हैं। अब आते हैं बात की प्रोजेक्शन अगर खींचा जा रहा है, प्रक्षेप खींचा जा रहा है, तो किस प्रकार से प्रक्षेप को खींचेंगे। तो इसके लिए यहाँ पे नोट दिया गया है, यदि कोई बिंदु एचपी के ऊपर या नीचे हो तो वह एक्स वाई रेखा पे उसी प्रकार से खींच दिया जाएगा। एक्स वाई रेखा अगर इस प्रकार से ऐसे दिखाते हैं, इस पे एचपी और बीपी कहीं पे भी लिखा हो, चाहे ऊपर लिखा हो चाहे नीचे लिखा हो, अगर कहा जा रहा है कि एचपी से ऊपर या नीचे है तो एक्स वाई रेखा पे ऊपर या नीचे दिखा देंगे। लेकिन अगर कहा जा रहा है कि बीपी के सामने हो तो नीचे खींचेंगे, अगर सामने कहेगा तो नीचे की तरफ लाएंगे और पीछे कहेगा तो एक्स वाई रेखा पे उसको ऊपर की तरफ दिखाएंगे। इतना अगर हम याद रखते हैं तो बिंदु का प्रक्षेप खींचने में हमें कोई कठिनाई नहीं होगा।
तो चलिए इसी पे एक दो क्वेश्चन देख लिया जा रहा है। यहाँ पे अगर देखेंगे तो कुछ बिंदुओं के ऑर्थोग्राफिकल प्रोजेक्शन ड्रा करने के लिए कहा जा रहा है, जिसमें सबसे पहले कहा जा रहा है कोऑर्डिनेट बना लेते हैं। बिंदु ए है, एच पी से तीस एम एम ऊपर है, अगर ऊपर है तो तीस एम एम यहाँ हो सकता है, यहाँ हो सकता है। फिर कह रहा बी पी के सामने है, अगर सामने है तो यहीं पे होगा, यानी यहाँ से यहाँ पे कोई बिंदु ए मान लेते हैं तो बीपी से यह पंद्रह की दूरी पे है और एचपी से जो इसकी दूरी है यह हमारा तीस है। तो जो कोऑर्डिनेट होगा यह फर्स्ट बनेगा, तो यहाँ पे लिखेंगे एक्स वाई, और एक्स वाई के लिए बीपी और एचपी यहाँ पे इस प्रकार से लिखेंगे। अब इसमें कहा गया था कि जो यह बिंदु है, अगर हम यहाँ से टार्च जलाते हैं तो यह बिंदु हमको यहाँ नीचे की तरफ इस प्लेट पे यहाँ पे दिखेगा, यहाँ पे एक बिंदु के रूप में। लेकिन यहाँ मूल बिंदु से कितने दूरी पे, पंद्रह की दूरी पे। तो पंद्रह एम एम अब इस पे तो दिखाया नहीं जा सकता है, ऊपर या नीचे दिखाएंगे। लेकिन अगर एच पी से कह रहा है कि तीस एम एम ऊपर है तो यह ऊपर दिखेगा। अब जो बिंदु इस पे दिखेगा एच पी प्लेट पे, इसको एच पी पे ना बना के नाइन्टी डिग्री पे हम क्या करते हैं, मूव कर देते हैं। यानी यहाँ से अगर कहा जाए कि बिंदु यहाँ पे दिखा और यहाँ से दूरी तीस रखी गई, ठीक। अगर यहाँ से जब देखते हैं इस तरफ से तो इस पे बिंदु हमको दिखाई देगा और वह तीस की दूरी पे। तो अगर इसी को ऐसे फैला दिया जाए, इस वाले सिरे को नीचे लाते हैं तो यह बिंदु हमको यहाँ दिखेगा और तीस के पंद्रह के दूरी पे, यानी यहाँ से पंद्रह की दूरी पे एक बिंदु होगा और ऊपर जाएंगे इसी के सीधे में तो तीस की दूरी पे एक बिंदु हमको यहाँ पे होगा। अब जो एच पी पे है इसको हम ए लिख देंगे और जो बी पी में है इसको हम ए डैश लिख देंगे। इस प्रकार से बनाया जा सकता है। चलिए दूसरा देख लेते हैं। दूसरे में कहा जा रहा है कि एच पी से सोलह एम एम ऊपर है, यानी इस रेखा से ऊपर है सोलह एम एम, बी पी से दस एम एम पीछे, यानी इससे दस एम एम नाप करके काटेंगे, यानी जहाँ कट रहा है यहाँ पे बिंदु हमको बी मिलेगा। एच पी से ऊपर है, यानी यहाँ से सोलह एम एम की दूरी पे है और यहाँ से दस एम एम की दूरी पे है, दस एम एम की दूरी पे है। अगर इसी को हम इस क्रॉस बिंदु को ऊपर से देखते हैं तो यह बिंदु हमको यहाँ पे दिखेगा और यहाँ से जो इसकी दूरी होगी यह हमारा होगा दस।
अगर यहाँ से देखा जाएगा तो यह बिंदु हमको यहाँ पे दिखेगा और यहाँ नीचे से मूल बिंदु से इसकी दूरी होगी सोलह। अगर इसी को वाले फ्लक को हम नीचे कर देते हैं नाइन्टी डिग्री, लेकिन यह क्लॉकवाइज घूमेगा तो नीचे नहीं, हम इसको ऊपर करेंगे। तो ऊपर करते हैं तो यह हमको यहाँ पे आकर के मिलेगा। तो अगर इसी को एक्स वाई रेखा पे दिखाया जाए, एक्स वाई हो गया, दूसरे कोऑर्डिनेट में गया तो एच पी और बी पी या बी पी एच पी दोनों ऊपर हुए, इसलिए यहाँ पे जो दो बिंदु दिखेंगे ये ऊपर की तरफ दिखेंगे। यहाँ कहा गया एच पी से सोलह एम एम ऊपर था तो एच पी से जहाँ कहेगा वहीं पे खींच दिया जाएगा। और बी पी के दस एम एम पीछे है, अगर पीछे होगा तब उसको हम ऊपर खींच देते हैं, यही इसी रेखा पे दस यहाँ कहीं निशान लगा देंगे। तो एक पे हम लिखेंगे बी और एक पे लिखेंगे बी डैश। तो ये हमारे, और यहाँ पे दूरी दिखा देंगे कि यहाँ से नीचे हमारा दस है और यहाँ से दूरी दिखा देंगे कि हमारा ये सोलह है। तो इस प्रकार से बिंदु का रेखा, बिंदु का प्रक्षेप हो जाएगा। तीसरा देख लेते हैं। अगर तीसरे की बात किया जाए तो यहाँ पे कोऑर्डिनेट बना लेते हैं। कहा जा रहा है एचपी से नीचे है, नीचे है तो या तो इस कोऑर्डिनेट में होगा या तो इस कोऑर्डिनेट में होगा, और बीपी के सामने है, तेरह एम एम नीचे है और अट्ठारह एम एम बीपी के सामने स्थित है, यानी सामने स्थित है तो इसमें होगा क्योंकि यह हमारा बीपी है। अगर सामने की बात करेगा तो इस दिशा में जाएंगे और पीछे की बात करेगा तो इस दिशा में जाएंगे। तो यहाँ पे कोई बिंदु हमको मान लेते हैं कि सी मिला और यहाँ से इसकी दूरी, यहाँ पे हमको बिंदु है, एचपी से नीचे है तेरह एम एम और बीपी के सामने है अट्ठारह एम एम, ये दूरी अट्ठारह हो गई। अब हम यहाँ से देखेंगे नीचे की तरफ से, तो यह बिंदु हमको यहाँ पे दिखेगा मूल बिंदु से, यानी क्रॉस पॉइंट से कितने दूरी पे, अट्ठारह की। अगर यहाँ से देखते हैं तो यह बिंदु हमको यहाँ पे दिखेगा और मूल बिंदु से तेरह की दूरी पे। अगर इसको हम नीचे रोटेट करते हैं क्लॉकवाइज तो यह दोनों हमारा ऊपर नीचे बनेगा, यानी जो चौथा कोऑर्डिनेट होता है। इसीलिए यहाँ पे एचपी और बीपी दोनों नीचे लिखे जाते हैं क्योंकि दोनों तलों का प्रक्षेप नीचे की तरफ ही बनता है। तो यहाँ से खींचेंगे एक अट्ठारह एम एम की रेखा, यहाँ पे बिंदु सी मिलेगा और एक यहाँ तक होगा तेरह एम एम, यहाँ पे भी हमको बिंदु सी मिलेगा, एक डैश के साथ होगा, यहाँ से यहाँ तक तेरह एम एम की दूरी है और यहाँ से लेकर के यहाँ तक इसके सी तक की दूरी जो हमारा है यह अट्ठारह है।
अब आप सभी इसमें से ये वाला क्वेश्चन, चौथा वाला क्वेश्चन करेंगे और पांचवा क्वेश्चन हम आप सभी को बता रहे हैं। यह कोऑर्डिनेट हो गया, तो यह बीपी के सामने 10 एम एम के सामने है और एचपी में स्थित है, नहीं यहाँ एचपी से दूरी नहीं दी गई, सिर्फ कहा जा रहा सामने है ई में। अगर इसी रेखा पे ही है, बिंदु ई यहाँ पे ही है, तो यह हमारा फर्स्ट में भी आएगा और हमारा फोर्थ में भी आएगा। अब जिसमें चाहें उसमें लिया जा सकता है। तो हम अगर पहले में मानते हैं तो यहाँ पहले का सिंबल दिखाएंगे एक्स वाई, पहले में लिखेंगे बीपी और एचपी। तो यहाँ कह रहा कि बीपी के सामने है तो सामने है तो यहाँ हम नीचे 10 एम एम दिखा देंगे कि यहाँ पे कोई बिंदु ई था, स्मॉल में लिखेंगे, और यहाँ से इसकी जो दूरी है वो हमारा 10 एम एम है। और यहाँ पे भी एक बिंदु है लेकिन यहाँ से दूरी कुछ भी नहीं है, यहाँ पे भी बिंदु ई है डैश के साथ। अगर यही हम चौथे में मानते हैं तो एक्स हो गया, वाई हो गया, तो चौथे में एचपी और बीपी दोनों नीचे होते हैं। नीचे कहा जा रहा है, नीचे खींच देंगे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि ई है और यहाँ से दूरी यहाँ तक हमारा 10 है तो 10 लिख देंगे। और यहाँ पे अब की बार ई यहाँ पे लिखेंगे डैश के साथ, यानी जो यहाँ पे ऊपर लिखा जा रहा मात्र यही नीचे हो रहा है, लिखने में सिर्फ अंतर है, बाकी चित्र में कोई अंतर नहीं है। ऐसे हम छठवें क्वेश्चन को, अंतिम क्वेश्चन को देख लेते हैं। यहाँ कहा जा रहा है कि एचपी से 20 एम एम ऊपर है, नहीं यहाँ पे कहीं पे है, वह बीपी में स्थित है, यानी बीपी से कोई दूरी हमारा नहीं है, यानी बीपी से कोई दूरी नहीं है, लेकिन एचपी से यह 20 एम एम ऊपर दिखाया जा रहा है। अब इसके लिए हम खींच लेते हैं, यानी बिंदु हमारा यहीं पे है। तो जो नोट बताया गया था उसके अनुसार यह कोऑर्डिनेट हमारा दो में हो सकता है, जिसमें एचपी और बीपी दोनों ऊपर लिखे जाते हैं। यहाँ है एचपी से ऊपर है तो ऊपर यहाँ पे दिखा देंगे 20 एम एम, इसकी यहाँ से यहाँ तक की दूरी है। और यहाँ पे लिखेंगे एफ है और यहाँ पे एफ डैश लिख देंगे। अगर यही पहले में बनाया जाए तो एक्स वाई यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ बी पी लिखेंगे और यहाँ पे लिखेंगे एच पी। एच पी से ऊपर का रहा तो यहाँ पे 20 एम एम हो गया, बिंदु हमको यहाँ पे एफ मिलेगा और इसकी जो दूरी होगी वह हमारा 20 एम एम होगा।
और यहाँ पे भी एफ मिलेगा, ये डैश के साथ होगा या बिना डैश के। इस प्रकार से बना सकते हैं। अगर यह वीडियो आपके लिए उपयोगी हो तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। यदि कोई समस्या हो रहा है तो आप वह कमेंट के द्वारा हमसे पूछ सकते हैं। यह वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।